भारत की पावन भूमि पर अनेकों धार्मिक स्थल मौजूद हैं और सभी धार्मिक स्थल अपने अपने स्थापत्य कला और चमत्कारिक इतिहास के लिए प्रसिद्ध हैं। भारत में ही प्रसिद्ध मंदिरों में से एक chausath yogini mandir है, जिसका इतिहास भी काफी रोचक है और रहस्यों से भरा है। chausath yogini mandir madhya pradesh के मुरैना जिले के मितावली गांव में स्थित है। इसके अलावा भारत में चौसठ योगिनी के दो मंदिर ओडिशा में स्थित हैं। आज हम आपको मध्य प्रदेश के मुरैना जिले में स्थित chausath yogini mandir से जुड़ा रोचक इतिहास बताने वाले हैं, इसलिए जुड़ रहिए आखिर तक मेरे साथ। नमस्कार, मैं हूं चेतना शर्मा और आप देखना शुरू कर चुके हैं rajasthan samvad। तो इसका लेख भी मिला है गुर्जर घार के इतिहास भाग दो में, जो कि श्री आघव गुर्जर ने लिखा है। chausath yogini mandir को अपने जमाने का तांत्रिक यूनिवर्सिटी भी कहा जाता था। विदेशी यात्रियों ने इस यूनिवर्सिटी में अपने अध्ययन को पूरा किया था। आठवीं सदी से नौवीं सदी में इसका निर्माण कार्य पूरा हुआ था मितावली के मुरैना में, गुर्जर घार मध्य प्रदेश में। गुर्जर सम्राट मिहिरभोज और महिपाल खासियत ने इसका निर्माण करवाया था। प्राचीन समय में यहाँ तांत्रिक अनुष्ठान होते थे। दुनिया में चार ही यूनिवर्सिटी थी तांत्रिक साधना के लिए। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने इस मंदिर को प्राचीन ऐतिहासिक स्मारक घोषित किया हुआ है। इंकतेश्वर महादेव मंदिर के नाम से भी इसे जाना जाता है और इसका आकार गोलाकार है और एक सौ एक खंभे यहाँ पर हैं और चौसठ कमरे हैं जहाँ शिवलिंग है। आज इसकी कला का अद्भुत नमूना भारतीय संसद भवन भी है। इसकी भूमि तल से तीन सौ फीट ऊंचाई है और भारत में चार प्रमुख chausath yogini mandir हैं, दो ओडिशा में है और दो मध्य प्रदेश में। लेकिन इन सब में मध्य प्रदेश के मुरैना स्थित chausath yogini mandir का विशेष महत्व माना जाता है। इस मंदिर को गुजरे जमाने में तांत्रिक विश्वविद्यालय भी कहा जाता था। उस दौर में इस मंदिर में तांत्रिक अनुष्ठान करके तांत्रिक सिद्धियां हासिल करने के लिए तांत्रिकों का जमावड़ा लगा रहता था। मौजूदा समय की बात करें तो यहाँ कुछ लोग तांत्रिक सिद्धियां हासिल करने के लिए यज्ञ भी करते हैं। ग्राम पंचायत मितावली, थाना रिठौरा कला, जिला मुरैना में ये प्राचीन चौसठ योगिनी शिव मंदिर है। इसे इंकतेश्वर महादेव मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। इसका निर्माण तत्कालीन गुर्जर प्रतिहार क्षत्रिय राजाओं ने करवाया था और इस मंदिर के गोलाकार इकाई में चौसठ जो कमरे बने हुए हैं उनका भी अलग महत्व है, क्योंकि हर एक कमरे में एक शिवलिंग स्थापित है और इसके मुख्य परिसर में भी एक विशाल शिव मंदिर है। भारतीय पुरातत्व विभाग के माने तो इस मंदिर को नौवीं सदी में बनवाया गया था। कभी हर कमरे में भगवान शिव के साथ देवी योगिनी की मूर्तियां भी हुआ करती थी, इसीलिए इसे चौसठ योगिनी शिव मंदिर कहा जाता है। वर्तमान की बात करें तो देवी की कुछ मूर्तियां चोरी हो चुकी हैं और कुछ मूर्तियां देश के विभिन्न संग्रहालयों में भेज दी गई हैं। तकरीबन दो सौ सीढ़ियां चढ़ने के बाद यहाँ पर पहुंचा जा सकता है और यहाँ दो सौ से ज्यादा पत्थर के खंभे पर टिका हुआ है। किसी जमाने में तांत्रिक अनुष्ठान यहाँ पर हुआ करते थे। ये स्थान ग्वालियर से करीब 40 किलोमीटर दूर है और मुरैना से पहले करह बाबा से या फिर मालनपुर रोड से पढ़ावली तक यहाँ पे पहुंचा जा सकता है और ये एक ऊंची पहाड़ी पर स्थित है और जिसी को आधार मानकर ब्रिटिश वास्तुविद सर एडविन लुटियंस ने यहाँ पर संसद भवन की प्रेरणा भी ली थी। और ये पूरा लेख का जो आभार है वो श्री आघव गुर्जर से लिया गया है और ये वो प्रमाण है जो इस मंदिर के पीछे छुपे हुए थे। इनको आप सर्च करेंगे सोशल मीडिया पर तो आपको पता लग पाएगा कि इसके इतिहास के पीछे किस तरह से ये तथ्य हैं, ये कहानियां हैं। लेकिन इन कहानियों को जल्दी से कोई छापता नहीं है कहीं पर, हमारे इतिहास के पन्नों में अधूरी रह जाती हैं और उन्हीं को हम लेकर आते हैं वीडियोस के फॉर्म के जरिए, ताकि ये कहानियां हमेशा जिंदा रह सके और आपकी भविष्य पीढ़ी तक पहुंच सके। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताएगा कमेंट बॉक्स में, और ऐसे ही और वीडियोस के लिए देखते रहिए rajasthan samvad. नमस्कार।
कोरोना सोलटेक क्वालिटी, डेडिकेशन और कस्टमर सेटिस्फेक्शन को प्रायोरिटी पर रखते हुए हर इंडस्ट्री की इलेक्ट्रिसिटी में कॉस्ट सेविंग कराने और उन्हें रिन्यूएबल एनर्जी की ताकत देने के लिए लगातार काम कर रहा है, क्योंकि कोरोना सोलटेक में हमारा मानना है कि देश के रिसोर्सेज को सस्टेनेबल बनाने के लिए ज़रूरी है कि हम सबका उसमें बड़ा कंट्रीब्यूशन हो। इसीलिए सोलर प्रोजेक्ट्स की टाइमली डिलीवरी करते हुए एक पार्टनर की तरह आपकी इंडस्ट्री को हम अपडेट करते हैं और हमेशा आपकी सर्विस के लिए तत्पर रहते हुए सोलर एनर्जी का पूरा पोटेंशियल आपको मिले, इसी दिशा में काम करते हैं।